नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar Express में और मैं आपके साथ विदिशा शांडिल्या। अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ दूसरी बार महाभियोग चलाने का प्रस्ताव हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में पास हो गया है। ट्रंप पहले ऐसे अमेरिकी राष्ट्रपति बन गए हैं जिन पर पद पर रहते हुए दूसरी बार महाभियोग चलेगा। उन पर देश के खिलाफ विद्रोह भड़काने का आरोप है। बता दें कि कुछ रिपब्लिकन सांसदों ने भी ट्रंप पर महाभियोग चलाने के पक्ष में वोट किया है। निचले सदन में महाभियोग चलाने का प्रस्ताव पूर्ण बहुमत से पास हुआ है। सीएनएन के मुताबिक प्रस्ताव के पक्ष में 232 और विरोध में एक सौ सत्तानवे वोट डाले गए। पक्ष में वोट करने वाले सांसदों का मानना है कि ट्रंप दंगे भड़काने के आरोपी हैं। ट्रंप के रिपब्लिकन पार्टी के भी 10 सांसदों ने उनके खिलाफ वोट किया है। वही प्रस्ताव पारित होने से पहले ट्रंप ने लोगों से अपील करते हुए कहा कि अब कोई हिंसा नहीं होनी चाहिए, कोई भी कानून तोड़ने वाला काम या किसी तरह की बर्बरता नहीं होनी चाहिए। यह वे नहीं है जिसके लिए मैं खड़ा रहता हूं, यह वह नहीं है जिसके लिए अमेरिका खड़ा रहता है। मैं सभी अमेरिकियों से अपील करता हूं कि वे तनाव कम करने और माहौल शांत करने में मदद करें। हम आपको बता दें कि ट्रंप के समर्थकों ने पिछले हफ्ते संसद में तोड़फोड़ की थी। इस हिंसा में एक पुलिस अफसर सहित पाँच लोगों की मौत हो गई थी। इस घटना के बाद से ही ट्रंप निशाने पर हैं और इसी के चलते उनके खिलाफ दूसरी बार महाभियोग चलाए जाने की कार्रवाई की गई है। यह सब नए राष्ट्रपति जो बाइडेन के शपथ लेने से एक हफ्ते पहले हुआ है। वहीं ट्रंप समर्थकों की हिंसा के चलते संसद के बाहर बड़ी संख्या में नेशनल गार्ड तैनात किए गए थे। रूल्स कमेटी के चेयरमैन जिम मैकगोवर्न ने बहस की शुरुआत करते हुए कहा कि हम उसी जगह खड़े होकर ऐतिहासिक कार्रवाई पर बहस कर रहे हैं जहां अपराध हुआ था। मैकगोवर्न ने कहा कि उस दिन यहां जो हुआ वह कोई विरोध नहीं था, यह हमारे देश के खिलाफ संगठित विद्रोह था। इसे डोनाल्ड ट्रंप ने भड़काया था। दूसरी ओर हाउस स्पीकर नैन्सी पेलोसी ने बहस के दौरान ट्रंप को देश के लिए खतरा बताया। उन्होंने कहा कि हम जानते हैं कि उन्होंने देश के खिलाफ विद्रोह के लिए लोगों को उकसाया था। राष्ट्रपति ट्रंप ने नवंबर में हुए चुनाव के नतीजों के बारे में बार-बार झूठ बोला और डेमोक्रेसी पर शक किया। महाभियोग का समर्थन कर रही पेलोसी ने कहा कि मेरा मानना है कि राष्ट्रपति को सीनेट की ओर से दोषी ठहराया जाना चाहिए।
यहाँ आपको बता दें कि महाभियोग पर हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में सुनवाई हो चुकी है। यहाँ डेमोक्रेट बहुमत में है, लिहाजा प्रस्ताव साधारण बहुमत से पास होकर उच्च सदन यानी सीनेट में चला गया है। वहां रिपब्लिकन का बहुमत है और यहाँ दो तिहाई मत जरूरी होता है। आपको बता दें कि अब तक तीन अमेरिकी राष्ट्रपतियों पर महाभियोग चला है। वहीं ट्रंप पहले राष्ट्रपति हैं जिन पर दूसरी बार महाभियोग चलेगा। सबसे पहले अठारह सौ अड़सठ में एंड्रयू जॉनसन, फिर 130 साल बाद उन्नीस सौ अट्ठानवे में बिल क्लिंटन और 2019 में डोनाल्ड ट्रंप पर महाभियोग चला था। 1974 में वाटरगेट कांड के बाद रिचर्ड निक्सन ने इस्तीफा दे दिया था। उन पर महाभियोग चलना तय था। किसी भी राष्ट्रपति को अब तक इस प्रक्रिया से हटाया नहीं जा सका है। ट्रंप के कार्यकाल में सिर्फ छह दिन बाकी हैं, इस वजह से उन्हें हटाना भी मुश्किल है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
जंगम आयुर्वेदा, जिसने बरसों से आपका भरोसा जीता, बना आपकी जिंदगी का हिस्सा। अब जंगम आयुर्वेदा आपके लिए लाए हैं शुद्ध जड़ी बूटियों से बनाए गए खास योग किट, जिनमें शुगर के लिए जंगम डी रस योग किट, जोड़ों के जिद्दी दर्द के लिए जंगम जॉइंट पेन किट, महिलाओं में मासिक धर्म संबंधित समस्याओं के लिए जंगम स्वर्ण कलश नारी योग किट, बवासीर के लिए जंगम पाइलो किट, बेहतर पाचन के लिए जंगम पाचक रस किट, थायराइड के लिए जंगम थायरो किट, जटिल सोराइसिस के लिए जंगम सोरांत किट, पुरुषों की दुर्बलता ठीक करने में सहायक जंगम स्वर्ण कलश योग किट के साथ साथ और भी अद्भुत औषधियां। इन सभी औषधियों के लिए हमारे सभी सम्माननीय वैद्य, डॉक्टर्स और प्रैक्टिशनर्स व मार्केटिंग एजेंसीज संपर्क करें। Jangam Ayurveda, Nilokheri, district Karnal, Haryana. Mobile number nine eight one seven zero nine eight one eight zero.